NileshJadhav इनका सवाल है कि आप हमेशा natural natural बोलते रहते हो, ये natural है वो natural नहीं है, इसका मतलब क्या है? natural ये शब्द ही नेचर से आया है। नेचर में जो घटा है, नेचर में जो घटता है उसको हम natural कहते हैं। नेचर के जो नियम हैं उनको natural नियम हम कहते हैं। तो ये जो नेचर है, जो विश्व है, उसमें जो विज्ञान के नियम हैं, नेचर के नियम हैं। अभी अगर विश्व और नेचर को अलग-अलग करना है तो दो शब्द अलग-अलग उपयोग में लाने पड़ेंगे। इसको हम natural कहते हैं। जैसे इंसान पैदा होना ये natural है, प्राणी जगत पैदा होना ये natural है, हर प्राणी को बच्चे पैदा होना ये natural है, नेचर में जो उपलब्ध है उसने खाना ये natural है, शाकाहार करना कुछ प्राणियों के लिए natural है कि उनके उनके दांत उसी ढंग से बने हुए हैं, वो केवल शाकाहार ही कर सकते हैं। उनकी अतड़ियां भी इन ढंग से नहीं बनी है कि वो मांसाहार को पचा सके। इंसान के दांतों की रचना ही ऐसी है कि वो शाकाहारी भी है और मांसाहारी भी है, इसलिए वो मांसाहार भी करता है और शाकाहार भी करता है, ये natural है। इनको हम natural कहते हैं। अब जो हम, अगर हम रहते हैं, रहने के लिए जब तक हम गुफाओं का उपयोग करते थे वो natural है, क्योंकि हर प्राणी जगत रहने के लिए पेड़ों का उपयोग करता है, जो नेचर में उपलब्ध है उसका उपयोग करता है। हमको ठंड लगती है इसलिए हम कुछ चीज़ें ओढ़ लेते हैं, ये भी natural है, क्योंकि वो ठंड से बचने के लिए जो भी नेचर है उसका उपयोग कर लेता है। हमने अपने जीवन में जब घर बांधने शुरू किए, ये natural नहीं है, ये हमने घर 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 जो है वो खुद तैयार किए, लेकिन चीज़ें हम सबने सबने natural नेचर से उठाई है। घर बांधना, घर में रहना, ये सौ प्रतिशत natural नहीं है, लेकिन नेचर से ही उठाई है। पहले गुफाओं में रहते थे, अब हम रह रहे हैं घरों में रह रहे हैं। तो ये जो natural होता है, नेचर के साथ में जुड़े हुए जो नियम होते हैं उसको हम natural कहते हैं।
जैसे नर और मादी ने एक दूसरे के साथ में सेक्स करना, जीवन साथी जो हम पूरा सीरीज देख रहे हैं उसमें पहले सीरीज में पहले हिस्से में ये बात आई। नेचर ने केवल नर मादी तैयार किए हैं, पति पत्नी नहीं तैयार किए। नेचर ने केवल आदमी को, इंसान को दुबला पतला होने के कारण उसको सोशल बनाया। शिकार करने के लिए सोशल उसका होना बहुत आवश्यक था। वो अकेले शिकार नहीं कर पाता था, ना ही उसके पास में हाथी जैसा बल था, ना ही शेर जैसा ताकतवान पंजा था, इसलिए मिलजुल कर वो शिकार करता था, अपनी सुरक्षा करता था। लेकिन उसके बाद में ये जो सामूहिक कृति करना वो सीखा, उसके आधार पर उसने भाषा विकसित की। अभी आवाज करना natural है, लेकिन उसके आधार पर भाषा बनाना ये आगे की स्टेप है। उसका सोशल एनिमल होना ये natural है, क्योंकि दुबला पतला है, इतना ताकतवान नहीं है। जो भी प्राणी होते हैं दुबले पतले होते हैं, कम ताकतवर होते हैं, वो समूह में काम करते हैं, ये natural है। लेकिन उसने हमने उससे आधार पर हमने समाज तैयार किया, अलग-अलग कल्चर्स तैयार किए, अलग-अलग धर्म तैयार किए, और आगे चलकर उसमें से जाति तैयार की। ये natural के आगे की स्टेप है, ये सौ प्रतिशत natural नहीं है। हमने शादी की सिस्टम तैयार की, ये natural नहीं है। नेचर के आधार पर आगे की स्टेप हमने उठाई। नेचर को रोकने की कोशिश में से शादी तैयार हुई। तो natural होना यानी नेचर के जो प्राथमिक नियम हैं उसको जैसे के वैसे अमल में लाना, फिर हम उसको सब्लिमाइज करते हैं, सब्लिमेशन कहते हैं इसको, उन्नयन करना कहते हैं। उन्हीं नियमों का हम उन्नयन करते हैं और ऊपरी स्तर पर ले जाते हैं, वो भी natural हो सकते हैं। लेकिन नेचर के विरुद्ध जो हम करते हैं वो नेचर में टिक नहीं पाता। जैसे कि ब्रह्मचर्य नेचर के विरुद्ध है। अब कोई एक आधी व्यक्ति किसी के साथ में सेक्स नहीं करना चाहती है, उसकी नॉर्मल प्रवृत्ति है, ये हो सकता है, अपवाद हो सकता है, नहीं उसके बारे में उसको एक्टिव रहना है। लेकिन ब्रह्मचर्य ये एक्टिव, ये ब्रह्मचर्य होना, ब्रह्मचारी होना ये natural नहीं है। तो मुझे लगता है कि natural का शब्द का अर्थ आपके सामने बहुत अच्छे ढंग से अभी आ गया है।
अब इंसान का काफ़ी चीज़ें जो है वो बहुत natural नहीं होती है। जैसा हमने घर कर करना सीखा है, हम समाज कर कर रहते हैं, हमने धर्म की निर्मित की है, उसके आधार पर जीने की कोशिश करते हैं, अभी तो कॉन्स्टिट्यूशन के आधार पर जीने की कोशिश करते हैं, ये सब उन्नयन है, सब्लिमेशन है। उसमें कुछ अच्छा हो सकता है, कुछ गलत भी हो सकता है। हम कपड़े पहन कर रहते हैं, अब रात दिन कपड़े पहन कर रहना ये कोई natural बात नहीं है, लेकिन हमारे समाज की सभ्यता का हिस्सा है वो। ये अननेचुरल नहीं कहेंगे, लेकिन natural भी नहीं है। एकदम से नेचर के नियमों के विरुद्ध होता है उसको अननेचुरल कहते हैं, और नेचर के नियमों को लेकर थोड़ा सा ऊपर उड़ जाता है, आगे बढ़ता है, उसको हम सौ प्रतिशत natural नहीं ऐसा कह सकते हैं, लेकिन अननेचुरल भी नहीं है। ये फर्क हम करते हैं। मुझे लगता है कि जो एक्सप्लेनेशन मैंने आपको दिया है वो एक्सप्लेनेशन सुनने के बाद में किसको natural कहा जाता है ये आपके ध्यान में आया होगा।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube channel Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।